घुड़ला नृत्य। ऐसा कहते हैं कि जोधपुर में राजा हुआ करते थे सातल, जोधा के बेटे थे सातल, जोधपुर के राजा थे। राजा सातल के टाइम में जोधपुर के पास किसी गांव के अंदर लड़कियां गणगौर का पूजन करने के लिए कुएं पर गई हुई थी। वहां से घुड़ले खान नाम करके अजमेर का एक सेनापति गुजर रहा था, वो उन लड़कियों को उठाकर ले जाता है। पिपाड़ के आसपास की घटना है। लोग भाग के राजा सातल के पास आए। राजा सातल को कहा कि राजा सातल, हमारी लड़कियों को घुड़ले खान उठा के ले गया। राजा सातल घुड़ले खान का पीछा करते हैं, घुड़ले खान को उस युद्ध में मार देते हैं, उन लड़कियों को बचा कर लाते हैं। कहते घुड़ले खान का सिर काट के ले आए थे जोधपुर के सैनिक। घुड़ले खान को मारा था तो कहते सातल ने घुड़ले खान के इतने तीर मारे थे सिर के अंदर कि उसके सिर में छेद ही छेद कर दिए थे, छेदीसिंह बना के रख दिया था घुड़ले खान को। उन बच्चियों को जब वापस छुड़वा के लाए थे, छुड़वा के लाने के बाद में उन बच्चियों को, उन लड़कियों को कहा कि ये लो, ये घुड़ले खान ये लेके गया था तुम्हें, ये लो इसका सर लो तुम। सैनिकों ने कहा कि बहनों हम तुम्हारे लिए सर ही काट लाए इसका। तो लड़कियां क्या राजी हुई, वो सर को लेके खेलती है। उस दिन से लेके आज दिन तक उस राजा सातल की याद में, राजा सातल उस युद्ध में बहुत घायल होते हैं, उस घटना के थोड़े से टाइम बाद में राजा सातल की भी डेथ हो जाती है। अपने उस राजा सातल की याद में जिसने अपनी प्रजा को बचाया था, जो अपनी कन्याओं को बचाने के लिए अपने जी जान की बाजी लगा गया था, उस सातल की याद में घुड़ला नृत्य किया जाता है। घुड़ला नृत्य नाम क्यों पड़ा? क्योंकि घुड़ले खान को मार के आए थे। इसलिए आज भी लड़कियां जब नाचती है तो सिर पे मटका रखकर नाचती है। मटके में छेद होते हैं खूब सारे, मटके को घड़ा घड़ा बोलते हैं अपने घड़ा लोकल भाषा में, तो घुड़ले खान का प्रतीक वो घड़ा है, छिद्रित मटका होता है, खूब सारे छेद, क्योंकि उसके छेद कर दिए थे सिर में, तो पियर्स्ड पोट, छिद्रित मटका लेके नाचती रहती है। तो ये वास्तव में राजा सातल की याद में किया जाता है, महिलाओं द्वारा किया जाता है। शीतला अष्टमी से लेके गणगौर तक। शीतला अष्टमी मैंने आपको बता ही रहा था, चैत्र कृष्ण अष्टमी जो होती है वो शीतला अष्टमी होती है, और गणगौर आगे हम पढ़ेंगे, चैत्र शुक्ल तृतीया जो होती है वो गणगौर होती है। तो 7 और 3 10 दिनों तक लगभग ये चलता रहता है। जोधपुर के अंदर किया जाता है क्योंकि जोधपुर में राजा सातल की याद में किया गया था। लिख लो।